Hello everyone, welcome back to our channel Xmarty Creator. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आप सबकी एग्जाम की तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो जैसा कि आप सभी को पता है, आप सभी के एग्जामिनेशन फॉर्म पोर्टल को ओपन कर दिया गया है, यानी आप पेमेंट कर सकते हैं और अपना फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके कॉलेज के द्वारा आपका इंटरनल मार्क अपलोड हो गया है तो। तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं आप अपना इंटरनल मार्क कैसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि इंटरनल मार्क अपलोड होने के बाद ही आपका फॉर्म फिलअप होना है। तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहे। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। यहाँ पे आपको SBTE बिहार के रिगार्डिंग हर एक छोटी बड़ी और सटीक जानकारी मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को अभी तक तो पता चल ही गया होगा कि SBTE ने अपना एक न्यू पोर्टल लॉन्च किया है। इस बार आपका इंटरनल मार्क, आपका पेमेंट और आपका फॉर्म डाउनलोड यानी फॉर्म फिलअप तीनों काम एक ही साइट से होने वाला है। यानी कि SBTE ने न्यू EMS site launch किया है जिस पे आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिलिंग रिगार्डिंग सारे काम होना है। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे क्लिक करके आराम से इस वेबसाइट पे पहुंच सकते हो। तो जैसे आप इस वेबसाइट पे पहुंचोगे, जैसा कि आप देख सकते हैं SBTE EMS state board of technical education Bihar, आपसे यहाँ पे आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा। लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपका पुराना जो EMS यानी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट होंगे, जहाँ पे आपने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो रजिस्ट्रेशन के टाइम आपने एक लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाया होगा, यानी SBTE EMS जो ओल्ड पुराना वाला था वही लॉगिन आईडी से आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम किसी स्टूडेंट का लॉगिन आईडी देते हैं और यहाँ पे आपका इंटरनल मार्क कैसे आप चेक कर सकते हो ये बताते हैं। यूजर नेम और पासवर्ड देने के बाद आपको नीचे लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, लॉगिन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा थोड़ा सा ये टाइम लेगा और आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा, जहां पे यहाँ कॉर्नर में आपका नाम दिखेगा और साइड में यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। पहला डैशबोर्ड, दूसरा exam form fee and admit card, तीसरा चेंज पासवर्ड। तो आपको क्या करना है, सेकंड वाला जो ऑप्शन है exam form fee and admit card, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपके एग्जामिनेशन फॉर्म के रिगार्डिंग जो भी डिटेल्स हैं वो आपके स्क्रीन पे आ जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं एग्जाम फॉर्म के रिगार्डिंग जो भी डिटेल थे यहाँ पे हमारे सामने आ चुके हैं। यहाँ पे इस बार आपको एकेडमिक टर्म सेलेक्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे आपको सारा फॉर्म यानी कि सारा डिटेल आपको मिल जाएगा। अगर आपका कोई कैरी बैकलॉग पेपर है तो भी आपको नीचे में दिख जाएगा। इस बार आपको एकेडमिक टर्म सेलेक्ट नहीं करना होगा, ठीक है। पहले वाले पोर्टल में सेलेक्ट करना होता था, लेकिन इस बार आपको ऐसा कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकेडमिक टर्म दिया हुआ है, यहाँ बगल में आपको रोल नंबर दिया हुआ है उसके साइड में मार्क का कॉलम है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना मार्क चेक करना है। आपको इंटरनल मार्क कितना दिया गया है आपकी कॉलेज की तरफ से। हालांकि बहुत सारे कॉलेजों का मार्क अभी तक अपलोड नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे मैं बस मार्क चेक कैसे किया जाता है वो आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे मार्क वाले सेक्शन पे आपको आना है, नीचे व्यू का ऑप्शन है, व्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप व्यू पे क्लिक करोगे आपको किस सब्जेक्ट में कितना मार्क आपके कॉलेज के द्वारा दिया गया है वो आपके स्क्रीन पे आ जाएगा, अगर आपके टीचर ने आपका मार्क अपलोड कर दिया है तो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा कॉस्ट डिटेल है, जिसमें आपका प्रैक्टिकल और टर्म वर्क दोनों दिए गए हैं। इसके बाद टाइप दिया हुआ है कि आपको किस बेसिस पे मार्क है, प्रैक्टिकल का मार्क है, सेशनल का मार्क है या फिर क्लास टेस्ट का मार्क है, वो सारा आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगा। यहाँ पे मैक्सिमम मार्क दिया गया है और यहाँ पे आपको मार्क दिख जाएगा आपको कितना मार्क मिला है। ये कुछ बेसिक सा स्टेप था जिसके थ्रू आप जान सकते हैं कि आपको आपके कॉलेज के द्वारा कितना मार्क दिया गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे आप पेमेंट कैसे कर सकते हैं इस साइट पे और कैसे अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अभी ये साइट काफी स्लो चल रहा है और बहुत सारे कॉलेजों का इंटरनल मार्क अपलोड भी नहीं हुआ है, इसलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिटेल से बात करेंगे कैसे आप पे कर सकते हैं, कैसे अपना फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो भी छात्र चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको SBTE बिहार के रिगार्डिंग हर एक छोटी बड़ी अपडेट मिलती रहती है। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो में। Thanks for watching.